कृपा सिंधुभ्येव च पत्तानां पावनेभ्यो वैष्णवो नमो नमः। सर्वप्रथम अपने गुरुपाद पद्मम विष्णुपाद अष्टोत्तर शत श्री भक्ति वेदांत माधव गोस्वामी महाराज के चरण कमलों में अनंत कोटि दंडवत प्रणाम करता हूँ। तत्पश्चात श्रीपाद परमेश्वर प्रभु के चरण कमलों में एवं भक्ति वेदांत ओम विष्णुपाद भक्ति वेदांत श्रीधर महाराज जी के चरण कमलों में, हमारे संजय प्रभु के चरण चरण कमलों में, समस्त वैष्णव एवं वैष्णवियों के चरण कमलों में मेरा यथायोग दंडवत प्रणाम स्वीकार। कल और परसों दिन, दो दिन बहुत ही पवित्र और पावन तिथि गई। वैष्णव की हम लोग महिमा, उनकी योगदान किस तरह से, उनकी बदन, भजन की पद्धति किस तरह से अपने आप को इस जगत में प्रस्तुत किया, हम लोग के लिए मार्ग प्रशस्त कर दिया, ये सब हमने श्रवण किया। विशेष रूप से कल जो भक्ति श्री रूप रूप सिद्धांति गोस्वामी महाराज की तिथि गई, जिसके संबंध में हम लोगों ने श्रवण किया किस तरह से वो निर्भीक थे। भक्ति मार्ग में जो भक्ति धर्म है, अनुगतमय धर्म है। ये भक्ति धर्म जो अनुगत विहीन होके होगा ही नहीं। और सब अनुष्ठान के लिए जो ऐसे स्वतंत्र रूप में हो सकता है, ज्ञान इत्यादि, कर्म इत्यादि, लेकिन भक्ति जो है अनुगत में ही होगी। ये जो कहा भक्तिया संग जायते भक्तिया, भक्ति से भक्ति होती है, भक्ति से ही भक्ति होती है। तो इसके लिए भक्ति का जो प्रथम अंग है श्रवण, इसमें दो वस्तुएँ यहाँ आ गई, एक तो वक्ता चाहिए, एक श्रोता चाहिए, संग में ही होगा। इसलिए वैष्णव की तिथि परम पवित्र है, जिसे संजय प्रभु कल बता रहे थे कि भगवान की तिथि के अनुसार ही, जिससे भगवान की तिथि को हम बहुत ही अच्छे ढंग से मनाते हैं, बहुत ही उत्साह रहता है, वैसे ही वैष्णव की तिथि भी होनी चाहिए। और वैष्णव की तिथि हमारे लिए भगवान की तिथि से भी अधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि जिस मार्ग से वैष्णव ने परम पद भगवान को लाभ किया है, प्राप्त किया है, उसी पे हम भी जाने की प्रयास कर रहे हैं। इसलिए उनकी जो उनकी तिथि हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये रूप सिद्धांति गोस्वामी महाराज के विषय में हम लोग श्रवण कर रहे थे कि किस तरह से अपने गुरु वर्ग की महाराज जी बता रहे थे कि जो प्रभुपाद प्रभुपाद ऐसे नाम ले लेके वो आँसू बहाते और विलाप करते थे। इस तरह से हम माला पे हरिनाम करते हैं, वैसे वो प्रभुपाद ऐसे इतना विरह था। ऐसा स्थिति कब आएगी? ऐसा विरह हमारे अंदर कब प्रकट होगा? ऐसा विरह जब होगा जब मैं हमें ये अनुभव होगा कि क्या चीज वो दे के गए, क्या चीज हमें दिए हैं। और जब ऐसा संबंध प्रगाढ़ हो जाएगा, प्रीति हमारी वहां जब चली जाएगी, तब ऐसा विरह उत्पन्न होगा, वरना ऐसा विरह नहीं आएगा। हमें जो ऐसे विरह पैदा करना ये सिर्फ सिर्फ ये गुरु वैष्णव की कृपा से ही है। इसलिए जो शास्त्रों में बताया गया कि गुरु सेवा और वैष्णव सेवा, इससे भगवान जिस तरह से वशीभूत होते हैं और कोई साधन कर नहीं सकता। उद्धव जी को बोल रहे हैं, नाहम इज्जा प्रजा दातिभ्याम तपसो उपासने वा तुष्यम सर्वभूतात्मा गुरु सुसुर सया यथा। कह रहे कि जो तुम कोई भी उपासना कर दो हे उद्धव, तुम जो गृहस्थ धर्म के पालन करो या त्यागी हो जाओ या ज्ञान वो मेरी किसी प्रकार से तुम उपासना करो, जैसे गुरु के सेवा से मेरे को संतुष्ट कर लोगे वैसा कोई साधन होगा नहीं, वैसा कोई ऐसा साधन नहीं है जिसमें मेरे को पूरा वशीभूत कर पाओगे, स्वयं भगवान ने बोला है। इसलिए जो गुरु सेवा ही सबसे प्रधान है, वैष्णव सेवा ही सबसे प्रधान है। ये गुरु वैष्णव के सेवा से क्या होगा? ये सिद्धांत इत्यादि जो है हमारे अंदर आएँगे। ऐसा हम कितना ही चेष्टा कर लें, बिना गुरु वैष्णव की सेवा की हम बहुत चेष्टा कर लें कि ये सारा चीज़ों को जो सिद्धांत और जो ग्रंथ की गुण तात्पर्य जो है हमारे हिंदी में प्रकाशित हो जाए, तो हो सकता है किसी की तीव्र बुद्धि हो, बहुत पढ़ा लिखा है, तीव्र बुद्धि है, उस चीज को धारण कर ले, लेकिन वहां टिकेगा नहीं, कुछ समय बाद वहां से खत्म हो जाएगा, क्योंकि वो तो पात्रता तो नहीं है, वो चीज तो नहीं है उसके अंदर की वो चीज को धारण कर पाए। इसलिए संजय ने बताया कि कौन गुरु की कृपा प्राप्त है और कौन नहीं प्राप्त है, इससे इससे कैसे पता लगेगा? वो गुरु का आचार विचार सब उसके अंदर दिखाई देंगे, प्रकाशित होंगे, सब आचार विचार उसके अंदर आएँगे।
उसके अंदर, उस व्यक्ति के अंदर कोई लक्षण तो दिखाई नहीं दे रहे हैं। कह रहे मैं गुरु सेवा किया, मैं इतने साल गुरुदेव के साथ था। उसकी बुराई जो उस, जितना गुरु जी कहते थे, उनके आचार विचार, उनकी हरिकथा इत्यादि किस तरह से वो किया करते थे, वो कुछ प्रकाशित नहीं हो रहा। तो क्या वो गुरु की कृपा पात्र है? नहीं। वो ये जो है, ये संभव है कि गुरु के सेवा से संपूर्ण गुरु की संपूर्ण सब जितना को गुरु के अंदर है वो सब शिष्य के अंदर प्रकाशित हो सकता है, हो जाता है। ऐसा नहीं होगा तो ये जो गुरु परंपरा है ना, कृष्ण चतुर्भुज, ये सब झूठा हो जाएगा। गुरु के सेवा से संभव है कि शिष्य सब कुछ लाभ कर सकता है। ये पूरा चीज जो है गुरु के अंदर से शिष्य के अंदर प्रकाशित हो जाएगा। तो ये देखा गया कि इस तरह से उनकी गुरु निष्ठा थी और किस तरह से जो प्रभुपाद के नाम लेके वो विलाप करते थे। एक चीज और बता रहे थे लोग कि जो इनके अंदर बहुत ही निर्भीकता थी, निर्भय थे। जब हमें ये पता लग जाएगा कि जो हमारे रक्षा रक्षक करता स्वयं भगवान है, हमारे जो हम भगवान की छत्र की छाया में चल रहे हैं, हम गुरु की छत्र छाया में चल रहे हैं, हमें जो ये संसार की जो संसार की विघ्न बाधाएँ जो है हमें क्या कर सकती है, ऐसा जब हमें पता लग जाएगा तभी ऐसा निर्भीकता आ सकती है। प्रभु जी ने एक इस विषय में श्लोक सुनाया था कि जो किस तरह से साधक के ऊपर प्राण, प्राण जो जाने वाला है, ऐसा संकट भी पड़ता है, फिर भी उसकी प्रकृति विकृत नहीं होती। प्रभु जी ने सुनाया था, घिष्टम घिष्टम पुनरपि पुनश्च चंदनम चारुगंधम छिन्नम छिन्नम पुनरपि पुनश्च इक्षु दंडम दग्धम दग्धम पुनरपि पुनश्च कांचनम चारुकांतम न प्रकृति विकृति जायते सजनाना। कहा कि जिस तरह से चंदन को जितना आप घिसेंगे, घिसते जाएँगे तो खुशबू उतना बाहर आएगा। गन्ने को आप जितना चबाएँगे उतना ही मिठास आता है। जैसे सोना है उसको जितना आप तपाएँगे उतना ही निखरता है। इस तरह से वैष्णव के ऊपर ऐसे संकट आता है, प्राण चले जाना है, प्राणांते ऐसे संकट आता है, फिर भी उसकी प्रकृति विकृत नहीं होती। उनकी जो और तीव्रता, और तीव्रता होती है, और जो वो क्या होता है, और इनकी भक्ति निखरती जाती है। कैसा ये अद्भुत भक्तों का चरित्र है। ऐसी मतलब कि ऐसे निर्भीक उनके अंदर है कि प्राणांत, प्राण के समान, प्राण मतलब कि जो वहाँ जो सभा में जो उन्होंने बोला था, विवेकानंद की ऐसे सब किया था, और कई जगह और भी कई कई बातें इन लोग बता रहे थे, बोले थे, तो वहाँ निर्भीकता कैसे, उनको ये पता है कि जो है हमारे गुरु वर्ग भगवान, ये सब इनके छत्र की छाया में मैं हूँ, मेरा कोई क्या बिगाड़ सकता है। और सत्य जो कभी भी वो जो ये इसको लेके सिद्धांत के लेके कभी भी जो कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, जो सिद्धांत है वो है। अपने बहुत बहुत बातें सुनी हैं, आपने ये सुना कि जो मंदिरों में जो सर्वप्रथम जो ये जो चित्रपट विग्रह इत्यादि इधर बनाए जा रहे हैं, इन्हीं का रूप सिद्धांत गोस्वामी महाराज की शुरू किया हुआ है। ये कहाँ है? ये गर्ग संहिता में है। गर्ग संहिता में गर्गाचार्य बता रहे हैं कि किस तरह से आप जो मंदिर के दरवाजे पे शंख चक्र इत्यादि बना सकते हैं, ये चित्रपट बना सकते हैं, और चूड़ा चूड़ा जो मंदिर का इत्यादि है, ये सब वर्णन गर्गाचार्य बता रहे हैं, वहीं से ये लिया हुआ है। तो ये जो इस तरह से प्रकाशित किया, ये कहा जाता है कि जो आठ प्रकार के विग्रह बताए गए, शैली, दारुमयी, लोया, लेप्या, लेख्या, सस्यकति, मनोमयी, मणिमयी, प्रतिमा, अष्टविधा, अस्मृता। इसमें एक है लेप्या, चित्रपट। चित्रपट क्या जो मणिमयी है शैली, पत्थर की, दारुमयी, लकड़ी की इत्यादि जो विग्रह है, ये तो प्रतिष्ठित विग्रह है। और जो लेफ्या है, जो चित्रपट है, इसको क्या हम इससे पृथक मान लेंगे? तो यहाँ बताते हैं कि यद्यपि जो है <clears throat> चित्रपट है, इसमें ऐसे मूर्ति जो प्रतिष्ठित विग्रह मूर्ति है, इसकी सेवा की अपेक्षा इसको सेवा नहीं करेंगे, प्रतिष्ठा अगर है तो अपराध होगा। ये सेवा प्राण प्रतिष्ठा के साथ ही साक्षात ये भगवान है, इनकी हमेशा सेवा करना पड़ेगा, नहीं तो अपराध होगा। लेकिन चित्रपट जो है इसमें नियम नहीं है, इसका आप सिर्फ सफाई करने के नियम है, भागवत में दिखा रहे हैं उद्धव जी को किस तरह से विग्रह सेवा होता है, वहाँ करेंगे। चित्रपट विग्रह है उसको तो आप सफाई कर दीजिए, आरती संभव हो तो करिए, नहीं तो कोई दोष इसमें नहीं लगता है। तो अगर जो आप ये चित्रपट विग्रह है जो मंदिरों में बनाए हुए, इसमें अगर, अगर आपकी श्रद्धा है, इसमें आपकी ऐसी भगवत बुद्धि आ जाती है ना, ये सब भगवान है, क्योंकि भागवत में बोला कि आठ तरह के विग्रह होते हैं। तो इस जो प्रतिष्ठित विग्रह हैं, जो पत्थर की हैं, जो लकड़ी इत्यादि की, इससे भगवान अगर प्रकट हो सकते हैं तो चित्रपट से भी प्रकट हो सकते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है, करना नहीं चाहिए। तो इसलिए इनका ही ये then है, सब जो चित्रपट इत्यादि बनाया हुआ है। और भी कई कई हमने बातें सुनी हैं उनकी, किस तरह से उनकी किस तरह से आचरण प्रस्तुत किया।
इस जगत में, उससे हमें बहुत ही शिक्षा मिलती है कि <clears throat> हमें क्या करना चाहिए, वैसे वैसे मार्ग पर हमें चलने की प्रयास करना चाहिए। ये महाराज की पर अभी पावन चरित्र है। इस चरित्र को जो अपने जीवन में उतारेगा वो निश्चित रूप से उनकी प्रगति होगी और कृष्ण भक्ति लाभ करेगा। इसमें कोई संदेह नहीं है, कोई संदेह करना भी नहीं चाहिए। मैं यही सब वक्तव्य को समाप्त करता हूँ। ज़्यादा कुछ पता नहीं है मुझे। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधु भय।
श्यामानंदा इधर आ जाओ। मेरे मेरे हाँ ଇଆଡ଼େ ଆସ କିଛି କହିବ। हाँ देखो, जैसे श्री चैतन्य महाप्रभु ने जगाई माधाई को उद्धार किया है, जैसे ये जगाई माधाई दो पियकड़ थे और भयंकर थे, जिस रास्ता में ये खड़े हो जाते थे, जिस रास्ता में वो मतलब पान करते, शराब पीते थे, पछो करियो नहीं, जैसे रास्ता में वो बैठ करके पीते थे, वो रास्ता लोग छोड़ देते थे, नहीं आते थे। ऐसे ही मेरे गुरुदेव एक बहुत बड़े पियकड़ को उद्धार किया। इतना भयंकर वो व्यक्ति था, इतना भयंकर था, क्या लंब हो सकता है संजय प्रभु देखे होंगे, सुदर्शन दादा को देखेंगे नहीं। वो उसके चार पत्नियां थी, दो तो शादी, एक बंगाली, एक उड़िया, और वैसे दो पाल कर रखता था। और उनको कलकत्ता में चार पांच उसका दुकान है, है चार पांच उसका के कपड़ा का दुकान है, एक जो ये होता है ना तरह तरह का जो पकौड़ा, तरह तरह का जो ये मुढ़ी फुड़ी, उधर ये दुकान, और ऐसे ही चार पांच उसका दुकान है। बड़ा पैसा वाला मालदार पार्टी है। लेकिन ऐसे शराब पीता था, ऐसे शराब पीता था, हैं, जब वो बोलता था जब मैं शराब दुकान में घुस जाऊं ना, और जितने शराब भी भाग जाएंगे सब देख करके मेरे को। और जब शराब पीने का समय आ जाएगा, हैं, जब तक शराब तीन चार किलो मांस एक साथ में खाता था वो, जब जब तक मैं इसको नहीं खाऊंगा तब तक मेरे पेट में दर्द होना शुरू हो जाता है। इतने पी पी करके इतना बुरा आदत बन गया था। वो भयंकर पियगड़ था। वो कहता मैं शराब दुकान में घुसने पर वो जो टेबल चेयर होता है ना, उसको पी करके टेबल चेयर लेकर घुमाना शुरू कर देता था। और जितने शराबी होते थे, मैं घुस गया तो शराबी वहां से सब भाग जाएंगे, कोई एक भी नहीं बैठेगा। इतने भयंकर था, हैं। इसलिए एक समय ये गया था नवद्वीप में। नवद्वीप में गया था तो जो शराब पीता है ना, अगर थोड़ी सी मृदंग बजे, थोड़ी सी कीर्तन हो, बात झूमना शुरू कर देते हैं। और वो हमारे नवद्वीप मठ में कीर्तन हो रहा था, तो शराब पीकर मतवाला होकर गया था। और जब देखा कीर्तन हो रहा है ना, बात झूमने लग गया। वो पैसा वाला था ही। उसी समय उसने क्या क्या सौ रुपया निकाल करके उन्होंने पुजारी को हाथ में दे दिया। सौ रुपया में उसमें कीमत था। उन्होंने इसको दे करके पता नहीं ठाकुर का कैसे फूल की सुंदर एक माला थी, रजनीगंधा की सुंदर ठाकुर का प्रसाद की माला था, उसने उसकी गला में पहना दिया। हे भगवान, ठाकुर का प्रसाद ही सचमुच से जैसे उद्धव कहते हैं ना, प्रभु ये माया को मैंने कैसे जीता है, केवल आपका प्रसादी वस्त्र से प्रसादी वस्तु ग्रहण करके हमने ये माया को जीता है। जब उनकी गला में फूल की माला दे दिया और उनको थोड़ा प्रसाद दिया, पता नहीं उसका मन कैसे परिवर्तन हो गया, उसका मन कैसे परिवर्तन हो गया। बोले मैं दीक्षा मंत्र लूंगा, मेरे को दीक्षा मंत्र दो। और मुंह से बदबू निकल रहा है, शराब की बदबू निकल रहा था मुंह में। बोले महाराज को कहते, महाराज जी हमें दीक्षा मंत्र चाहिए। और उनको देख करके तो डर गए, बोले ये शराब मुंह से बदबू निकल रहा है और इतना भयंकर लंबा चौड़ा, इतने भयंकर। बोले हमारे दीक्षा मंत्र तो गुरुजी देते हैं। बोले गुरुजी कहाँ रहते हैं? बोले कलकत्ता में। बोले कहाँ पर? बोले उनतीस बी हजारा रोड में। वो रहता था कलकत्ता में, हैं, उसका घर भी था कलकत्ता में। उसने एड्रेस लिया और एड्रेस लेकर के उसने आया गुरुजी के पास में। फिर जब गुरुजी के पास में आया, हाँ, बोले गुरुजी मेरे को दीक्षा मंत्र चाहिए। तो गुरुजी ने कहा देख बेटा, दीक्षा मंत्र लेने के लिए हमारे कुछ नियम हैं, चार नियम तो पालन करना पड़ेगा। दुत्तम पानम स्त्रियम सोना जथा अधर्म चतुर्विधा, ये चार नियम को तुम्हें पालन करना पड़ेगा। जुआ खेलना छोड़ना पड़ेगा, मांस मछली अंडा प्याज लहसुन छोड़ना पड़ेगा, हैं। इसलिए तुम्हें जितने नस्ली वस्तु मांस, जितने तरह का नस्ली पान बीड़ी सिगरेट अफीम गांजा भांग शराब, ये छोड़ना पड़ेगा। अवैध स्त्री संगत में छोड़ना पड़ेगा, जुआ खेलना पड़ेगा। पालन कर सकते हो इसको? लेकिन पता नहीं उसको अंदर में क्या भावना आए। अब विशेष करके हमारे गुरुजी को जो देखे हो, मेरे गुरुजी भी बड़े लंबे चौड़े, उनका जो चेहरा था बड़े लंबे चौड़े चेहरा हैं, इतने च-, ह-, ह-, हमारा जितना बड़ा शरीर होगा गुरुजी का जंघा ही इतना बड़ा, जितना हमारा शरीर इतना जंघा गुरुदेव का, बड़े वो भी बड़े लंबे चौड़े थे। और देखने में कहते ना पहले दर्शनधारी फिर गुण विचारी, पहले उनका दर्शन करते ही उनको तो बोले बाबा रे इतने बड़े साधु, हाँ क्या उनकी पर्सनालिटी था। कभी उनकी गला की आवाज, कभी कथा सुनाएंगे आपको, जैसे गुरुदेव का गला की आवाज, जैसे बाबा क्या शेर जैसे गला की आवाज कैसे गुरुदेव का, देव का। उसने तो गुरुदेव को देख करके इतने लंबे चौड़े और इतने सुंदर गौरव वर्ण के देख कर तो मुग्ध हो गया। और गुरुदेव ने कहा तेरे मुंह से तो बदबू आ रही, शराब की बदबू आ रही, शराब पीते हो? बोले गुरुदेव शराब पीता हूँ। बोले शराब छोड़ना पड़ेगा, मांस छोड़ना पड़ेगा। बोले गुरुदेव जब मैं शराब की जहाँ पीते हैं, जब घुसता हूँ सब भाग जाता हूँ वहां से। हाँ, बोतल के बोतल शराब, तीन चार किलो मांस एक साथ में खाता हूँ, फिर जाकर मेरा पेट दर्द बंद होता है, क्योंकि जब समय हो जाता है खाने का, मेरे पेट में जंत्रणा होता है। जब जाकर पीता हूँ, खाता हूँ, जाकर सही होता हूँ। मैं छोड़ूंगा कैसे? तो गुरुजी ने कहा बेटा कोई चिंता मत करो, इसको आज से छोड़ दो और भगवान का नाम को तुम ग्रहण करो। इसलिए और अकेला नहीं दूंगा तुमको, क्योंकि बंगाल में तो सब मांस मछली खाने वाले, परिवार मांस मछली खाता है। पहले अपना पत्नी को मनाओ, पत्नी और तुम दोनों इकट्ठे हरिनाम ग्रहण करो, क्योंकि पत्नी ही पहले तो बड़ा, अभी जैसे नियम कानून इतना थोड़ा ढीला हो गया, पहले इतना प्रभुपाद का समय में उनका शिष्य लोग बड़े कठोर नियम है, किसी अधिक सिद्ध व्यक्ति का हाथ में कभी भोजन नहीं करेंगे, उनका परिवेषण भी अधिक सिद्ध व्यक्ति परिवेषण नहीं कर सकता है। हैं? एक साथ में जो दीक्षित व्यक्ति के साथ में अधिक व्यक्ति बैठ नहीं सकता है, किसी खाना को स्पर्श नहीं कर सकता है। हाँ, इसलिए बोले पहले तुम्हारी पत्नी को पहले तुम मनाओ, हैं, पत्नी अगर मान जाएगी फिर दोनों एक साथ में देंगे। तो उसने आकर के पत्नी को बोले मैं दीक्षा मंत्र लेना चाहता हूँ, गुरुजी ऐसे ऐसे बोले, क्या तुम लोगी? पत्नी राजी, अपनी अब राजी हो गई। बोले क्यों? बोले ये जब शराब पीता था उसको एक रिक्शा वाला ठीक किया हुआ था, वो रिक्शा वाला वो चल नहीं पाता था, उसको ला करके घर में छोड़ता था। उसकी पत्नी दरवाजा नहीं खोलती थी, क्योंकि शराब पी करके आएगा ना मार पीट करता था, इसलिए दरवाजा बंद कर देती थी। रात भर घर को बाहर में वो अचेत होकर पड़ा रहता था शराब पी करके। फिर सवेरे होने पर जब शराब का नशा कम होता था, उसकी पत्नी खोलती थी, फिर वो अंदर में जाता था। जब उसको पत्नी तो स्वयं परेशानी थी, पत्नी जब बोला ये मांस मछली छोड़ना पड़ेगा और ये हरिनाम लेगा, दीक्षा मंत्र लेगा, वो तो बड़ी खुश हो गई, बोले हाँ मैं ले लूंगी, हैं, अच्छी अच्छा हो जाएगा ना, मांस मछली छोड़, शराब छोड़, मैं भी ले लूंगी। और राजी हो गया। राजी होकर के गुरुदेव एक बार केवल उनको बोले इसको छोड़ दो। आपको पता होगा जो शराबी होते हैं और जो मांस छोड़ना कितना कठिन है। गुरुदेव जब एक बार उनको गुरु जी के मुंह से निकल गया और कुछ नहीं होगा, तुम भगवान का नाम ग्रहण करो और तुम्हारा कुछ नहीं होगा। वो कहता है केवल गुरु जी का एक बार गुरु जी बोल दिए, मेरे पेट में जो दर्द करता तो सोच भी नहीं सकते हो, लेकिन गुरु जी बोलते ही उसी दिन मैंने त्याग किया, उसको बाद में मेरे पेट में दर्द नहीं, फर्द नहीं, कुछ नहीं हुआ, पूरा मैं सही हो गया, पूरा के पूरा। अब सोच नहीं सकते, जैसे धनु, जैसे जगाई माधा, जैसे धनुर्धर को जैसे रामानुज आचार्य ने उद्धार किया, धनुर्धर जानते हैं ना, वो पत्नी का प्रति कितना आसक्ति था, उसका पत्नी थी सुंदरी, हैं, जब वो चलता था क्या करता था, पत्नी को तरफ में सर को ऊपर छतरी धारण करते हुए पत्नी को मुंह को देखते देखते पीछे पीछे चलता था। जब श्री रंग जी को दर्शन करने के लिए गया, उसकी पत्नी प्रणाम कर रही है रंग जी को, लेकिन वो किसको दर्शन कर रही है, अपना बीवी को मुख देख रहा है।
रामानुज आचार्य बोले, भैया ठाकुर को देखो, बोले पत्थर को क्या देखोगे? जगत में जो सुंदर चीज़ उसको तो देखनी चाहिए। देखो मेरे बीबी कितने सुंदर, इसको देखोगे ना भूल जाओगे ठाकुर को देखना। हैं? बोले अगर इससे कोई सुंदर चीज़ दिखा दूँ तो बोले उसको देखने, उसको मैं देखूँगा। फिर उन्होंने ठाकुर जी से प्रार्थना करा, ठाकुर जी आपका रूप का एक छठा इसको दर्शन दो। और उसका सर पर हाथ रख करके जब हाथ रखे उनके अंदर दिव्य ज्ञान की स्फूर्ति कराया। बस जब ठाकुर जी का रूप को देखा वहीं को ही बेहोश हो गया। तब से पत्नी का मुँह देखना छोड़ दिया। पत्नी की टाटी पेशाब का थैली है ये, है, उसको मुँह देखना छोड़ दिया। उसी तरह मेरे गुरुदेव भी उनने क्या जादू उसको ऊपर में किए, वो कहते थे पता नहीं गुरुदेव मेरे ऊपर क्या जादू किए। जब से मैंने गुरु जी का आश्रय लिया, जैसे धनुर्धर बाद में रामानुज आचार्य का इतना बड़ा सबसे बड़ा शिष्य बना, जब संन्यासी लोग जब शरीर में तेल लगा करके वो स्नान करने जाते थे, संन्यासी को कंधे पर रख करके जब ऊपर से उठते थे, धनुर्धर का कंधे पर हाथ रख के उठते थे। इसलिए उनको अभिमान, जितने सारे संन्यासी को मन को अभिमान हो गया। गुरु जब तेल लगा कर अपवित्र होते हैं तब उतरते हैं हमारे कंधे पर हाथ रख करके, जब उठ, जो उठते हैं ये गृहस्थ हैं, इसको कंधे पर हाथ रख कर उठते हैं। इसलिए जैसे वो क्रोधित हो गए, कहते ये भी इतना बड़ा, आप सोच नहीं सकते, इतने बड़े साधु बना। गुरुदेव को कार, उस समय कार में चढ़ना कोई साधारण बात नहीं था, कार, इसलिए गुरुदेव के लिए कार उसने लिया और गुरुदेव को स्वयं कार में बैठा करके सब जगह पर प्रचार पर ले जाता था। और वो जो मंदिर में आता था ना, अब सोच नहीं सकते, वहां पर बंगाल में जो भेजेट, भेजेट, वेजिटेबल जो चॉप है और जो तरह तरह का जो पकौड़ा और मिठाई, वो जब आता था मंदिर में रोज रोज भर भर कर लेता आता था। और जब मैं रहता था पुरी में और नवद्वीप में एक मठ, जब सुनते थे सुदर्शन दादा आएँगे, एक इतने खुश हो जाते हम लोग, क्योंकि वो बड़ा अच्छा मतलब रोसे, रोसिया था और घर से सारे सामान को लेकर आता था, स्वयं अपना हाथों से बना बना करके वैष्णवों को बैठा बैठा करके अपना हाथ से बनाएगा और वैष्णवों को भोजन कराएगा। इसलिए जब वो आते थे ना, हमारे ब्रह्मचारी खुश, सुदर्शन दा, सुदर्शन दादा आ रहे, और वहां का संदेश मिठाई, वहां के बंगाल का संदेश मिठाई, ए, वहां से सब कुछ लेकर के आता था। और इतने उसने सेवा किया, अपना मंदिर को, अपना घर को उसने कहीं आलादा नहीं समझा, मंदिर घर को वो एक मानता था, बोले इतना सेवा परायण था। अभी उनकी पत्नी कुछ दिन पहले शरीर छोड़ दी, वो भी कुछ दिन पहले शरीर छोड़ दिए। अभी उनकी बेटी है, हाँ, वो बेटी भी अच्छी है, वो आती जाती मंदिर आती जाती, यहाँ पर भी परिक्रमा में कभी कभी यहाँ पर भी आते थे। हमारे हमारे भक्ति वेदांत श्रील नारायण महाराज जी को उन्होंने अपना घर में लेकर के उन्होंने गए थे, उनकी भी बड़ी गुरु जी की बड़ी उन्होंने सेवा की है। और जब न, हमारी यहाँ परिक्रमा होता था, हमारे गुरु जी का तिथि का दिन स्पेशल अपना हाथों में आलू दम बनाएँगे। बंगाल का आलू दम बड़ा प्रसिद्ध है, जो बंगाल लोग जानते हैं आलू दम।
और बनाएँगे जो राधा वल्लभी, हमारी हमारी मंदिर में राधा वल्लभी राधा वल्लभी नाम सुने हो? जैसे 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 मटर सुटी होता है ना मटर, और ब्यूटी डाल उसको एक मसाला बना करके, उसका अंदर में पूरी को अंदर में भर करके, संजय प्रभु चाहते हमारे गुरु जी के मंदिर में प्रसाद पाएँगे, राधा वल्लभी और जो आलू दम हाँ वो बनाएँगे। गुरु जी का तिथि में बनाते थे, परिक्रमा में आते थे, और हमारे महाराज बहुत उनको प्यार करते थे, क्योंकि बहुत अच्छे रसोई बनाते थे। कभी उन्होंने यहाँ पर गुरु जी की तिथि में कभी कभी बनाया करते थे। इसलिए जैसे महाप्रभु ने जगाई माधाई को उद्धार किया ना, हमारे गुरुदेव भी ये जो बड़ा जगाई माधाई जैसे इनको भी उन्होंने उद्धार किया। इसलिए हमारे गुरु जी को, हमारे जैसे जैसे पर्यटक महाराज, जैसे अभी मधुसूदन महाराज है ना, कि कभी कभी जाते थे नवद्वीप मठ में हमारे गुरु जी कथा सुनने के लिए, क्योंकि वो स्वयं बामन गोस्वामी महाराज भेजते थे, जाओ सिद्धांति महाराज को मठ में जाओ, कथा सुन करके आओ। और जैसे परिव्राजक महाराज अभी इनको भी, इनको गुरु जी कहते थे, बोले जाओ उनके मठ में देखना, जब दर्शन करके आओ, दर्शन करके आए, बोले तुमने क्या देखा? बोले ये देखा। बोले तीन बंदर देखा कि नहीं? बोले हाँ तीन बंदर देखा। बोले तीन बंदर में तुमने क्या देखा है? बोले एक आँख बंद करके रखा, एक कान बंद करके रखा और एक मुँह बंद करके रखा। बोले हमारे गुरुदेव अपना तीनों मंदिर में, ये हर मंदिर में उन्होंने ऐसे ऐसे तीन बंदर हर मंदिर में। बोले तुमने क्या शिक्षा उसके मिला है? तो वामन गोस्वामी महाराज कहते तो उन्होंने क्यों लगाया? इसलिए लगाए, बोले जो कान इसलिए बंद करके रखे, बोले भगवान की कथा के सिवाय और कथा हम नहीं सुनेंगे, मुँह में कृष्ण कथा के सिवाय और कोई बात को हम बोलेंगे नहीं। आँख बंद करके रखे, बोले कृष्ण है उनकी विग्रह के बगैर और कोई चीज को हम कभी देखेंगे नहीं। इसलिए हमारे गुरुदेव तीनों मंदिर में तीनों ऐसे ऐसे बना कर रखे। इसलिए शिक्षा देते हैं हमारे इंद्रियों को कंट्रोल करके हमारे इंद्रियों को भगवत सेवा में लगानी चाहिए। कभी हमारे गुरु जी से पूछे, हमारे सब मधुसूदन महाराज वगैरह सब लोगों ने पूछे, बोले गुरुदेव हमने सुना महाराज जी, हमने सुना प्रभुपाद रहते समय आप ऐसे कथा बोलते थे, ऐसे कथा आप बोलते थे जिसको सुन करके लोग सब डर जाते थे और सबके सब विरोधी हो जाते थे कभी कभी, हैं ऐसे आप पूरा निरस्त कुह का सत्यम, हैं एकदम सही बात को बोलते थे, कोई इधर उधर बात नहीं। जब उन्होंने, अब लोगों ने कल सुना है, जब गुरुदेव ने क्या क्या बात उन्होंने उसी समय जिनको साधु मानते थे, जिनको भगवान का अवतार, कलकत्ता में तो रामकृष्ण को साक्षात भगवान रामकृष्ण, जय राम सही कृष्ण कलियुग रामकृष्ण, हैं जो रामकृष्ण कलियुग वही रामकृष्ण है, हाँ यही भगवान है।
इसलिए कहते ये इनको मानते थे, लेकिन गुरुदेव उनको ऊपर में क्या उन्होंने शब्द बोले? बोले आप तो उसी समय में ऐसे ऐसे शब्द बोलते थे, लेकिन हम लोग तो ऐसे बोल नहीं पाते, अभी ये बात क्यों नहीं बोलते? तो गुरुदेव कहते थे देखो जब कृष्ण थे ना, कृष्ण रहते समय अर्जुन ने गांडीव को द्वारा उन्होंने नहीं किया नहीं किया उन्होंने, हैं? जिस महाभारत युद्ध में जो भीष्म द्रोणाचार्य अजर अमर कर्ण है जैसे, लेकिन कृष्ण की शक्ति से उन्होंने गांडीव को द्वारा उन्होंने क्या उन्होंने नहीं किया, गांडीव को द्वारा सबको उन्होंने मार करके धराशायी कर दिया है। कहते उसी तरह जब प्रभुपाद रहते थे, हम प्रभुपाद के बल पर हम लोगों ने क्या नहीं बोले, क्यों हम जानते थे प्रभुपाद पीछे है, जो संभालने वाले प्रभुपाद संभालने वाले। उसी समय हमने ऐसे ऐसे हरि कथा सुनाए, ऐसे ऐसे बोलते थे, हमें कथा बोलता था जिसको सुन करके लोग कभी कभी विरोध हो जाते थे, लेकिन बात में समझते थे, लेकिन ये सही बात बोल रहे, केवल प्रभुपाद का आशीर्वाद से हमने ये सारे काम किया। लेकिन जब कृष्ण चले गए, वही गांडीव अर्जुन से उठा ही नहीं, अर्जुन उठा नहीं पाए। कहते उसी तरह प्रभुपाद की कृपा से हमने बहुत कुछ किया, लेकिन प्रभुपाद जब चले गए, हम प्रभुपाद चले जाने पर अभी वो बात को नहीं बोल सकते अभी, हैं। और एक समय हमारे गुरु जी से पूछे, गुरुदेव ये वैष्णव लोग करीब करीब अंतिम समय में ये अस्वस्थ लीला को क्यों प्रकाश करते हैं? क्यों वैष्णव का शरीर कहते ना, न जन्म कर्म बंधनम वैष्णवानांच विद्यते। वैष्णव का जन्म कर्म जैसे भगवान का दिव्य, इनका भी दिव्य है, पर ये वैष्णव लोग अंतिम समय में ये फिर ये अस्वस्थ लीला कभी कभी देखने को मिलता है, अस्त ऐसे क्यों करते हैं? तो गुरुदेव कहते थे देखो जो वैष्णव लोग है ना, सहज में किसकी सेवा लेना सहज में नहीं चाहते हैं, कोई हमारी सेवा करे सहज में ये लेना नहीं चाहते हैं जो वैष्णव लोग हैं, लेकिन फिर जीवों का कल्याण कैसे होगा? इसलिए कभी-कभी गुरुवर्ग ये अस्वस्थ लीला की कभी-कभी अभिनय, अभिनय करते हुए इन्होंने अस्वस्थ लीला करते हैं, क्योंकि अस्वस्थ लीला करने पर फिर जो शिष्य और दूसरों को सेवा करने का उनको सुजोग मिलता है। जैसे भक्ति प्रमोदपुरी गोस्वामी महाराज, एक समय हमारे भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज बोलते थे, वो किससे बात नहीं करते थे अंतिम समय में, वो किससे बात नहीं करते अंतिम समय में, एकदम ऐसे ही पड़े रहते थे। लेकिन महाराज, हमारे महाराज कहते, नारायण गोस्वामी महाराज, मैंने जब गया, जब उन्होंने सुने नारायण महाराज आया है, नारायण महाराज, वो सुनते ही खुश हो गए। खुश होकर मेरे साथ में अच्छे तरह से उन्होंने बात करना शुरू कर दिया है, अच्छे तरह से बात करना शुरू कर दिया। उसी तरह इसलिए ऐसे ही हमारे गुरुदेव बहुत बहुत चीज गुरुदेव ने किया है। हमारे बीच में एक छोटा बच्चा है, ये भी थोड़ी सी गुरु जी के बारे में कुछ बोलेगा। श्यामानंद प्रभु।
ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौरभक्तवृंद। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। सबसे पहले मैं अपने गुरुपाद पद्म ओम विष्णुपाद अष्टोत्तर शत श्री श्रीमद् भक्ति वेदांत श्रीधर गोस्वामी महाराज जी के चरण में साष्टांग दंडवत प्रणाम करते हुए उनका हेतु की कृपा वांछा करता हूँ। तत्पश्चात परम गुरुदेव वर्ग नित्यलीला प्रविष्टम विष्णुपाद अष्टोत्तर श्री श्रीमद् भक्ति श्री सिद्धांति गोस्वामी महाराज, नित्यलीला प्रविष्ट ओम विष्णुपाद अष्टोत्तर श्री श्रीमद् भक्ति वेदांत श्रील नारायण गोस्वामी महाराज, जगत गुरु प्रभुपाद समेत सोपार्षद प्रभुपाद रूपानुग गुरुवर्ग वृंद के चरण में साष्टांग दंडवत प्रणाम करके उनका हेतु की कृपा वांछा करता हूँ। उपस्थित पूज्यपाद संजय प्रभु, पूज्यपाद रामचंद्र प्रभु एवं अन्यान्य समस्त वैष्णव वैष्णवी के चरण में मेरा यथायोग्य दंडवत प्रणाम स्वीकारो। यद्यपि मुझे भक्ति में तो इतना प्रवेश नहीं, फिर भी गुरुदेव का आदेश है कि श्रील परम गुरुदेव के चरणों में कुछ वाचनिक पुष्पांजलि मैं प्रदान करूं। कल एक विशेष तिथि था, हमने प्रातःकाल से ही पूरा दिन भर उसी विषय में ही चर्चा हुआ। श्रील परम गुरुदेव के शुभ आविर्भाव तिथि था। शास्त्र में भी बताया गया है कि ईश्वरेर जन्म तिथि जेहे न पवित्र, सेई मत वैष्णवेर तिथि चरित्र। जिस प्रकार हम जन्माष्टमी आदि भगवान के तिथि को बड़े उत्सव बड़े आनंद से क्या करते हैं ना, पालन कर, करते हैं और करना भी चाहिए, उसी प्रकार वैष्णव का तिथि को भी उसी रूप में पालन करना चाहिए। हमने तो कल से श्रील परम गुरुदेव की निर्भीकता जो गुण है उसको विशेष रूप में श्रवण किया। किस प्रकार उन्होंने प्रभुपाद का जो मनोविष्ट था प्रस्थानत्रयी, उसको अपने भाष्य, भाष्य के माध्यम में उन्होंने क्या क्या रचना किया और विशेष विशेष चीज उनके जीवन चरित्र में शिक्षा हमने श्रवण की। मुझे एक बड़े अच्छे बात याद आ रहा है कि पिछले साल जब हम परम गुरुदेव के तिथि में पुरी पे थे तो वहाँ पे हमने सारस्वत गौड़ीय आश्रम पे गए थे परम गुरुदेव के मठ में। तो वहाँ पे पूज्यपाद मुनि महाराज जी ने, भक्ति प्रणय मुनि महाराज जी ने एक बड़े अच्छे बात बतलाया था।
कि किस प्रकार जो वैष्णव होते हैं वो वास्तव रूप में अंतर्यामी होते हैं। कैसे ना, एक बार उसको पहले भी जाके विस्तृत करना जानना चाहिए कि जब कल गुरुदेव ने ये बात बताया कि जब श्रील प्रभुपाद के सपने में श्रील गौर किशोर दास बाबाजी महाराज, श्रील भक्ति विनोद ठाकुर और सोपार्षद श्रील गौर हरि उनके सपने में आए और प्रचार करने का आदेश दिया, तब श्रील प्रभुपाद ने बताया कि मेरे पास ना धन बल है ना जन बल है। तो स्वयं श्री सचिनंदन गौर हरि और उनके जितने भी पार्षद श्रील भक्ति विनोद ठाकुर और श्री हमारे जितने भी रूपानुग गुरु आचार्य वृंद, सबने उनको बोला कि आपको टेंशन लेने की कोई बात नहीं, हम लोग क्या कर देंगे ना, अपने परिकरों को भेज देंगे अपने। तो इससे पता चलता है कि जो प्रभुपाद और प्रभुपाद के जो परिकर है वो साक्षात कौन है ना, सचिनंदन गौर हरि के महाप्रभु के पार्षद ही है। तो और नित्य जगत में क्या करते हैं ना, नित्य ठाकुर जी के राधा कृष्ण के सेवा करते हैं। इसे एक उदाहरण पे उनके स्वरूप पे प्रकट किया स्वयं श्रील भक्ति स्वरूप सिद्धांति गोस्वामी महाराज परम गुरुदेव ने अपने जीवन चरित्र में कि वो कैसे नित्य सिद्ध है। एक समय पूज्यपाद भक्ति प्रणय मुनि महाराज बोलते हैं कि महाराज जी के परम गुरुदेव के विग्रह प्रति बहुत रुचि था, सेवा में कोई त्रुटि हो जाए तो बड़े मतलब गुस्सा कर देते थे और हर समय श्री विग्रह को फूल में सजाना, ठाकुर जी को अच्छे वस्त्र पहनाना, ठाकुर जी को विशेष विशेष व्यंजन भोग लगाना, ये सब उनमें बड़े रुचि था। तो उनके मठ में, परम गुरुदेव के मठ में एक पुष्पान्न होता है और एक खीर जैसा होता है, हर दिन भोग लगता है हमारे पुरी स्थित परम गुरुदेव के मठ में। तो एक समय क्या हुआ ना, ये सेवा जो वो करते हैं पूज्यपाद भक्ति प्रणय मुनि महाराज जी करते थे, तो एक समय उनको कहीं बाहर जाना था, तो एक किसी ब्रह्मचारी को बोल दिए कि आप क्या करना, कुछ प्रसाद बना के ठाकुर जी को भोग लगा देना। और वो ब्रह्मचारी तो जानता ही है कि हर समय क्या होता है, ठाकुर जी को जो मीठा अन्न, जो पुष्पान्न बंगाल में बोलते हैं, और परमान्न जो खीर, उसको भोग लगाते हैं। तो उसने आलस्य वशतः क्या किया ना, वो बनाया नहीं, बस चावल दाल इत्यादि इत्यादि व्यंजन बना के ठाकुर जी को भोग लगा दिया। अब इधर परम गुरुदेव देखे नहीं, परम गुरुदेव अपने भजन कुटीर पे ही थे। तो उन्होंने तुरंत जैसे भक्ति प्रणय मुनि महाराज शाम को आए तो तुरंत उनको पूछा कि आज ठाकुर जी को क्या भोग लगाया हुआ है।
तो उन्होंने बोल दिया कि जैसे स्वाभाविक हर दिन होता है कि अन्न, दाल, सब्जी इत्यादि इत्यादि भोग लगा हुआ होगा। तो परम गुरुदेव ने बन-, बताया, जाके देखो खीर भोग लगाया हुआ है कि नहीं। तो मुनि महाराज ने ऐसे ही देख के बोल दिया, मुनि महाराज जी खुद बोलते हैं, मैंने ऐसे ही जाके देख के बोल दिया, हाँ महाराज जी खीर, हाँ गुरुदेव खीर भोग लगा हुआ है। तो श्रील परम गुरुदेव ने बोले, लाओ खीर मुझे दो, खाऊं पाऊंगा मैं अभी, लाओ मुझे खीर दो। अब जाके पूज्यपाद भक्ति प्रणय मुनि महाराज ने वहां पे जब जाके देखा तो खीर है ही नहीं। तो ब्र-, ब्रह्मचारी से पूछा खीर लगाया? बोले नहीं। फिर गुरुदेव के आ-, गुरुदेव के पास आके बोला, गुरुदेव खीर भोग नहीं लगा। मैं जानता हूँ आज खीर भोग नहीं लगाया, तुमने आज मेरा नित्य सेवा में बाधा डाल दिया। देख, फिर बाद में एक बार में उन्होंने बता, पता चला कि ये कैसे पता चला कि स्वयं राधा कृष्ण, राधा रानी स्वयं आप उनको आके खुद बताई कि आज महाप्रभु के सेवा में खीर भोगने लगा। इससे पता चलता है कि स्वयं राधा रानी जिनको बता रहे हैं, इससे पता चलता है क्या ना वो नित्य सिद्ध है। हमारे पूज्यपाद भक्तिवेदांत वामन गोस्वामी महाराज के जीवन चरित्र में देखा जाता है कि महाराज जी किसी समय बाहर में बंगाल में प्रचार करने के लिए गए थे और पुजारी जला हुआ खीर ठाकुर जी को भोग लगा रहा था। तो पूज्यपाद भक्तिवेदांत वामन गोस्वामी महाराज जी के सपने में स्वयं राधा रानी आके बोले कि महाप्रभु और कृष्ण का सेवा ठीक ठीक रूप में नहीं हो पा रहा है, तुम्हारे जो पुजारी है वो क्या कर रहा है ना, जला हुआ खीर भोग लगा रहा है। तो महाराज जी तुरंत आके, तुरंत आ गए पूज्यपाद भक्तिवेदांत वामन गोस्वामी महाराज देवानंद गौड़ीय मठ में और पूछे, दो दिन से जला हुआ खीर भोग लगा रहे हो? अब गुरुदेव को सब पता ही चल गया तो बेचारा झूठ भी नहीं बोला, हाँ गुरुदेव थोड़ा थोड़ा जल रहा है, उसका क्या है, वो तो जैसे भी तैसे करके भोग लगा देता है। लेकिन जो वास्तविक स्वरूप है गुरुवर्ग किस चीज को, जो चीज को विशेष रूप में ध्यान देते हैं वही उनका क्या होता है ना, विशेष रूप में वो आचरण हो जाता है। लेकिन बद्ध, बद्ध जीव होने के कारण उसको हम विशेष रूप में श्रव, मतलब समझ नहीं पाते। पुजारी जो था वो, वो सोचा कि हाँ गुरुदेव को क्या पता होगा और जैसे तैसे करके भी मैं भोग लगा दूं। लेकिन जो गुरुवर्ग है वो नित्य क्या करते हैं ना, राधा रानी के नित्य सेवा में जो राधा रानी कृष्ण के लिए जो जो व्यंजन बनाते हैं और उनके अनुगत्य में जो सखी लोग हैं और उनके अनुगत्य में जो मंजरी है वो वही मंजरी है। वो क्या करते हैं ना, राधा रानी को सहाय-, साहाय्य करते हैं, सहयोग करते हैं। तो उनको तो विशेष रूप में पता ही चल जाता है कि आज ठाकुर जी को क्या भोग लगाया और क्या भोग नहीं लगाया, तो इसीलिए पता चल जाता है। और दूसरी बात, पूज्यपाद भक्ति श्री सिद्धांत गोस्वामी महाराज खुद जाके वो ब्रह्मचारी को पूछ लेना चाहिए। यद्यपि उनको मध्यान्ह काल से पता चल गया कि ठाकुर जी को आज खीर भोग नहीं लगा हुआ है या परमानंद भोग नहीं लगा हुआ है, तो उनको खुद जाके पूछ लेना चाहिए। उन्होंने पूज्यपाद भक्ति प्रणय मुनि महाराज जी से ही क्यों पूछा? शाम शाम में बोल रहे हैं कि गुरु अंतर्यामी रूपे सिखाया अपने, जो शिष्य जितना रूप में अपने गुरु के प्रति शरणागति है, वही गुरुदेव क्या करते हैं ना, उसके हृदय में उतना प्र, उतना मात्रा में प्रवेश करते हैं। अर्थात अपना जो यहाँ पे बताया गया है कि जस्य देवे पराभक्ति यथा देवे तथा गुरु तस्यते कथित ही अर्थ प्रकाशन्ते महात्मन, कि बीच बीच जैसे देखा जाता है कि कि यहाँ पे बोल रहे हैं कि गुरुदेव क्या करते हैं ना, सारे के सारे शिष्यों के हृदय में क्या करते हैं ना, अपने प्रकाश को, अपने जो सेवा भावना को और अपने क्या करते हैं भक्ति को शिष्य के हृदय में प्रकाशित कर देते हैं। लेकिन सारे के सारे देखा जाता है कि सारे के सारे शिष्यों में वो क्या होता है, प्रकाश नहीं हो पाता। क्यों नहीं हो पाता? क्योंकि उदाहरण दे रहे हैं कि शिष्य उतने परिमाण में गुरुदेव के चरण में क्या होता है ना, शरणागत नहीं हो पाता। इसी कारण से गुरुदेव चाहकर भी उसके हृदय में उसी भाव में प्रकाशित नहीं कर पाते। जैसे गुरुदेव तो बारिश के समान है, पूरा कृपा करने के लिए बारिश देते हैं, लेकिन धान उसी जगह पे, जो बीज है उसी जगह पे अंकुरित गम होता है जहाँ पे मिट्टी हो, जहाँ पे पत्थर हो, वहाँ पे कितने भी चाहे बारिश हो, वहाँ पे कोई मिट्टी भी नहीं, पत्थर के ऊपर क्या हो ना, बारिश होने से वहाँ पे कभी भी अंकुरित गम नहीं होगा। और इसीलिए गुरुदेव क्या करते हैं ना, सारे के सारे समय शिष्य को बहुत अच्छे अच्छे शिक्षा देते हैं, चाहे वो कठोरता के दृष्टि से क्यों ना हो, चाहे वो प्रेम से दृष्टि से क्यों ना हो, और चाहे कहीं हंसी मजाक में भी क्यों ना हो, उसको साधारण नहीं मान लेना चाहिए, उसको सर्वदा सीरियसली अर्थात हृदयंगम करना चाहिए कि गुरुदेव ने हमको किस बात से किस लिए इस चीज। एक बात बोल रहे हैं कि गुरु अंतर्यामी रूपे सिखाया आपने, गुरुदेव हर, हर समय क्या होते हैं ना, अंतर्यामी स्वरूप होते हैं। अब यहाँ पे पूज्यपाद भक्ति प्रणय मुनि महाराज जितना परिमाण में पूज्यपाद परम गुरुदेव से शरणागति थे, तो उसी लिए ही पूज्यपाद परम गुरुदेव ने क्या किए। तो हर समय क्या होता है ना, शिला परम, कल हमने श्रवण किया कि परम गुरुदेव ने अपने सारे के सारे मठ में महाप्रभु के लीला और कृष्ण लीला इत्यादि को विशेष रूप में क्या किए ना, चित्र और मूर्ति के रूप में, विग्रह के रूप में उसको दीवार पे अपने उपद प्रभुपाद के जितने सारे उपदेशामृत अपने उपदेशामृत को दीवार पे रखा। क्यों मठ में रखा? क्यों ना कोई आगे इस लीला को कम से कम देखे और इस उपदेशामृत को कम से कम पढ़े, श्रवण करे, उससे उसका कल्याण हो जाएगा।
ये तो उनका बाह्य स्वरूप है। जो आंतरिक जो भावना है वो क्या है ना, जो मठवासी है वो चाहे, एक समय पे ये बात चर्चा हो रहा था कि जो मठवासी है वो ये ना सोच ले कि ये केवल साधारण मठ है। अगर कोई ठाकुर जी का पटचित्र नहीं रहेगा और कुछ भी नहीं रहेगा तो ये सोच ना ले कि साधारण है, इसमें कुछ प्राप्त होने वाला नहीं है। तो मठ में जो है वो वास्तविक में घर जैसे प्रीति रखना पड़ेगा। पूज्यपाद भक्ति कुमुद संत गोस्वामी महाराज जब अस्वस्थ थे तो उनके सेवक कहीं बाहर गया था, तो हवा के कारण जो मठ के जो द्वार है वो अप डाउन अप डाउन होके ऐसे, नहीं नहीं द्वार, हवा के कारण जो द्वार है वो पूरा दरवाजा ऐसे इधर उधर होके पूरा जोर जोर से साउंड हो रहा था। तो महाराज जी ने सह नहीं पाए, तुरंत उठ के क्या किया ना उसको बंद कर दिए। तब, तब जाके उनके शिष्य जब आए सेवक ने बोले महाराज आपने की करे असलेन, बोले महाराज जी बोले ये हमारे गुरुदेव का संपत्ति है, इसको रक्षा करना मेरा दायित्व है। तो कैसे जो मठ है और पूज, हमारे पूज्यपाद भक्ति वल्लभ तीर्थ गोस्वामी महाराज जी के जीवन चरित्र में भी श्रवण करने के मिलता है कि अपने तकिया के नीचे हर समय क्या करते थे ना, वो मठ का जो एड्रेस को महाराज जी लिख के रखते थे। तो किसी समय पूछा गया आप ये एड्रेस को क्यों लिखे हो, बोले ये वैकुंठ है, वैकुंठ जाने का रास्ता है ये मठ। क्या है ना, मठ में क्या है मठ ना, मठ में हमको सदगुरु प्राप्त हुआ और कथा कीर्तन मिला, मठ से हमको क्या करना है ना, नित्य धाम तक जाने का ये रास्ता है। यहाँ पे रहते रहते क्या होगा ना, हमारा नित्य धाम में जाके अधिकार प्राप्त होगा। तो ये कोई साधारण घर तो नहीं हुआ। तो पूज्यपाद परम गुरुदेव ने इसी एक कारण से वजह से रखा कि जो जागतिक लोग है और जो मठवासी है वो कहीं गलती से भी ना सोच ले कि ये साधारण घर नहीं है, ये साक्षात रूप में वैकुंठ जाने का जो द्वार है, जो भगवत प्राप्ति करने का द्वार है। इसीलिए क्या कहना, सारे के सारे समय जब ब्रह्मचारी उठते हैं, उठेंगे, देखेंगे, हर समय महाप्रभु के लीला, कृष्ण की लीला, प्रभुपाद के उपदेशामृतम को देखेंगे मठ में उठते उठते हर समय, तब उनके हृदय में क्या हो ना, उसी भावना प्रकट हो, अरे ये गुरुदेव का मठ है, अरे ये गुरुदेव का उपदेशामृतम है, और अरे ये ठाकुर जी का स्थली है, अरे ये गुरुवर्ग का स्थली है, ये प्रभुपाद का वास्तविक संपत्ति है। उसी भाव में वो क्या करेंगे ना, मठ में सेवा करेंगे। नहीं तो जैसे बाहर सेवा करते हैं उसी प्रकार में हो जाएगा। तो कहने का तात्पर्य है कि श्रील परम गुरुदेव ने एक अपने जीवन चरित्र में इसी आचरण करके शिक्षा दिया कि मठ को, जो मठ है उसमें हमारे ममता होना चाहिए, क्योंकि ये वास्तविक का श्रील प्रभुपाद बोलते हैं कि ये चौसठ मठ नहीं, ये चौसठ प्रकार का कुंज है।
निकुंज है। साक्षात जो नित्य धाम में जो कुंज विराजमान रहते हैं उसको साक्षात प्रभुपाद ने क्या किया ना, मठ रूप में यहाँ पे स्थापित कर दिया है। और हमारे गुरु वर्ग ने भी मठ के प्रति कितना प्रीति रखा। अब यहाँ पे बता रहे हैं कि मठ जो है इसमें स्वाभाविक ममता होना चाहिए, तभी जाके क्या होगा ना, गुरु वैष्णव का विशेष रूप में कल्याण प्राप्त होगा। और एक बात याद आ रहा है, पूज्यपाद भक्त, अ, प्रभुपाद के एक पार्षद श्री श्रीमद् भक्ति पुरी गोस्वामी महाराज जी के शिष्य चरणाश्रित पूज्यपाद ओम विष्णुपाद अष्टोत्तर श्री श्रीमद् भक्ति विचार विष्णु गोस्वामी महाराज वर्तमान के आचार्य, उनसे एक बार श्रवण किया मैंने कि जब विशाखापट्टनम में मठ निर्मित हो रहा था तो उसी समय पे हमारे गुरुदेव पूज्यपाद भक्ति विज्ञान भारती गोस्वामी महाराज, पूज्यपाद भक्ति प्रमोद पुरी गोस्वामी महाराज सब लोग वहीं पे थे। और श्रील भक्ति रक्षक श्रीधर गोस्वामी महाराज जी के एक शिष्य श्रील भक्ति विजय पुरुषोत्तम तीर्थ गोस्वामी ठाकुर, श्रील भक्ति विजय पुरुषोत्तम तीर्थ गोस्वामी महाराज जी ने वही मठ को बनाया था। तो जब हरि कथा हुआ, वहाँ पे विग्रह प्रतिष्ठा हुआ राधा गोविंद जी की, और हरि कथा हुआ, अंतिम में पूज्यपाद भक्ति विजय पुरुषोत्तम तीर्थ गोस्वामी महाराज जी को भी बारी आया, तो उन्होंने खड़े होके सबसे पहले मंगलाचरण की और तब एक ही बात बताया कि ये जितना भी सारे मठ देख रहे हैं आज मैंने बनाया तो केवल पूज्यपाद भक्ति स्वरूप सिद्धांति गोस्वामी महाराज जी के प्रेरणा से। तो वहाँ पे श्रील भक्ति विज्ञान भारती गोस्वामी महाराज और हमारे गुरुदेव सब लोग थे, तो उन, उनसे पूछे कि महाराज जी आपको ये प्रेरणा कैसे मिला? नहीं, मैं जब पुरी पे गया मठ बनाने के मेरा कोई उद्देश्य नहीं था, लेकिन जब मैं पुरी पे सारस्वत गौड़ीय मठ पे गया और वहाँ पे जो कारुकार्य को देखा, कितना कितना सारा का सारा लीला है वहाँ पे, हर जगह क्या होए, मुझे बड़े आनंद लगा। और प्रभुपाद के जो उपदेशामृतम और जो उपदेशामृतम जो दीवार पे चिपका हुआ था, दीवार पे जो खुदाई होके हुआ है, उसको मैं पढ़ के बड़े आनंदित हुआ। इसीलिए जो विशाखापट्टनम मठ भी पूरा हमारे परम गुरुदेव के मठ का डुप्लीकेट डिट्टो कॉपी है पूरा। हमारे सारस्वत गौड़ीय मठ में जिस प्रकार का सारे के सारे लीला है, वहाँ पे भी पूरा सारे का सारा लीला है। हमने खुद देखा कि अरे ये तो हमारे परम गुरुदेव के मठ के जैसा ही लग रहा है, पूरा का पूरा इस जगह पे राइट साइड पे प्रभुपाद का उपदेशामृतम है, लेफ्ट में वृंदा देवी, जैसे कि जैसे पूरा का पूरा एग्जैक्ट उन्होंने प्रस्तुत किया। तो बोलने का तात्पर्य ये है कि उन्होंने किस भाव में प्रभुपाद का मनोविष्ट को वास्तव में स्थापन किया और प्रभुपाद को मनोविष्ट को उन्होंने जान पाए, क्योंकि वो पूर्ण रूप में शरणागति थे और हम भी कभी गुरु वैष्णव के अनुगत्य में उनके जीवन चरित्र को बार बार श्रवण करें, ताकि हमें गुरु वैष्णव के जो मनोविष्टता को जानने की हम कोशिश करें। जब मनोविष्टता को जानेंगे तभी तभी गुरुदेव को क्या करेंगे हम, विशेष उनके अनुरूप हम सेवा कर पाएंगे। अब मनोविष्टता को जान नहीं पाएंगे तो हमारा सेवा, सेवा ही नहीं होगा, बस हम कर्म काम जैसे करते हैं वैसे ही कर जाएंगे। तो कभी हमारे गुरु वैष्णव के जो मनोभिष्ट वो हम किसी विशेष रूप में हम उनको मनोभिष्ट को थोड़ा स्पर्श ही कर पाए, उनको थोड़ा ही जान पाए, क्योंकि हमारा इतना भी अधिकार नहीं कि पूरा का पूरा भी जान पाए। और ये गुरु वैष्णव के जो जीवन चरित्र है उसको हम विशेष रूप में कभी रुचि के साथ श्रवण करें और उसके बस एक ही उपदेश को अपने जीवन में अगर उतार लिए तो हमारे ऊपर सच में कितना बड़ा कृपा होगा गुरु वैष्णव का, क्योंकि इन्होंने भी मठवास किए और हम लोगों भी मठवास कर रहे हैं, और इन्होंने मठ में रह के हमारे लिए विशेष रूप में ये आचरण और शिक्षा प्रदान करके गए हैं। और ये तो हमारे बड़े सौभाग्य था कि इस साल लॉकडाउन के वजह से हमारे गुरुदेव गुरुजी पुरी पे थे और झूलन के समय हर समय यहीं पे ही रह जाते हैं और कार्तिक के महीने यहीं पे ही रह जाते हैं। श्रील परम गुरुदेव के आविर्भाव और तिरुभाव तिथि पे इस समय बड़े कृपा हुआ कि गुरुदेव के साथ परम गुरुदेव का तिथि का विशेष रूप में पालन करने का आनंद और सुयोग प्राप्त हुआ। वहाँ पे भी बड़े अच्छे से हमने परम गुरुदेव का तिथि को पालन किया था। पत-, गुरुदेव इतना उत्साहित हो जाते हैं कि जो मार्केट से हर समय पे पूरा उठते हैं और फूल लाए कि नहीं, ये लाए कि नहीं, वो लाए कि नहीं, वो लाए कि नहीं, पूरा का पूरा पूरा पूछते हैं सबको। और बड़े अच्छे अच्छे कथा कीर्तन भी हुआ था और गुरुजी भी बड़े अच्छे अच्छे बात बताया था। दो तीन दिन तक वहाँ पे विशेष रूप में पालन हुआ था। यद्यपि गुरुदेव कल बोल रहे थे कि लॉकडाउन होने से जागतिक लोग बड़े उदासीन हो जाते, लेकिन लॉकडाउन होने से हमारा क्या हुआ ना, विशेष रूप में कृपा हुआ। तो हम गुरु वैष्णव के चरण में, श्रील परम गुरुदेव के चरण में कृपा प्रार्थना करते हैं, कृपा भिक्षा करते हैं। उनके चरण में हम यही प्रार्थना करते हैं कि कभी हमारे गुरु वर्ग के मनोविष्ट को, हम वैष्णव के मनोविष्ट को जान पाए और उसी रूप में हम विशेष रूप में सेवा करने में नियुक्त हो। वांछा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधु पतितानां।
भाई रामचंद्र प्रभु ग्रंथ लेके आते हैं रोज, रह जाता उनका एक, एक अध्याय भी पूरा नहीं हो रहा।
रामचंद्र का क्या कर दिया था?
मैं देखा था आपके हाथ में कुछ था।
वो वो, वो तो कल ये
महाराज जी वो एक वो वाली बात रह गई वो
दो इन्हीं को दो।
कोई था ना शिष्य जिसका क्या कहते हैं पुत्री की शादी होनी थी और वो जिसके घर में शादी होनी थी वो कह रहे थे मांस नहीं परोसोगे तो
लो लो पकड़ो पकड़ो सुना दो।
हाँ।
श्राद्ध। वो वाला अच्छा था महाराज जी वो बताइए। मेरे को पूरा स्मरण नहीं आप बताइए।
बोलो बोलो।
ऐसा ही कुछ था फिर उन्होंने बोला मैं ठीक से स्मरण नहीं है महाराज जी। कुछ तो था कि वो फिर उन्होंने बोला हाँ ठीक है बारात को बुला लो और रसोई बनवाई स्वयं वो उसी आकार में सब कुछ बना दिया। समय तो हो गया महाराज जी कीर्तन ही कर लेते। आप कुछ और स्मरण?
रामचंद्र को बोलना है रामचंद्र को।
आज
वो था क्या कहते हैं तुम्हारे कहने पे भूमिका पढ़ रहा था बस।
अच्छा भूमिका पढ़ रहे वो वेदांत सूत्र की भूमिका।
किस किसका भूमिका? कुछ बोलेंगे? बोलो।
तो भूमिका की कुछ भूमिका बता देते।
वो बहुत ही काफ़ी साफ़ है। उस पर तीन पेज पढ़ लो उसमें एक ही लाइन समझ आती है।
अभी तो खैर।
मैं मैं भी कल भूमिका पढ़ा तो वेदांत सूत्र क्या किया उसमें जो दिया ना सचमुच से।
महाराज भूमिका में ही पूरा वेदांत बता दिया उन्होंने।
हाँ।
चैतन्य चरितामृत से और पूरा भागवत का सार उसमें पूरा बता दिया।
हाँ
उसको पढ़ के लगता है अब आगे वेदांत पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। इतना उन्होंने संक्षेप में और इतना सुंदर रूप में आरंभ किया कि एक केवल भूमिका इसलिए लिख रहा हूँ कि ग्रंथ की जब कुछ मंगलाचरण करने के उद्देश्य से कुछ लिखना आवश्यक है, बड़ी दीनतापूर्वक उन्होंने जो भी बात प्रकाशित की।
हाँ एक एक एक, एक बार क्या था?
सुनो सुनो सुनो।
हरे कृष्ण। हाँ हमारे गुरुदेव जब उन्होंने ये वेदांत सूत्र को उन्होंने निकाले ये न्यूज़ पेपर में भी निकला था। बंगला का न्यूज़ पेपर में भी निकला था। भक्ति श्री सिद्धांत गोस्वामी महाराज ने अद्भुत ग्रंथ ये वेदांत सूत्र को निकाले। अभी इतना प्रसिद्ध हो गया ये वेदांत सूत्र ग्रंथ। अभी वहाँ पर जो यूनिवर्सिटी था, अभी यूनिवर्सिटी का जो प्रिंसिपल हमारे गुरु जी के पास में आए। बोले, महाराज, एक प्रार्थना है। बोले, बताओ क्या प्रार्थना है? कहते हम चाहते हैं आपका ये पुस्तक हमारी यूनिवर्सिटी में पढ़ाया जाए। बोले, बहुत अच्छी बात है, पढ़ाओ। बोले, उसमें एक एक कमी आ रही है। बोले, क्या है? बोले, उसमें जो बाबा जियों का जो फ़ोटो दिया है ना, जो बाबा लोग ऐसे ऐसे बैठे हुए, अब देखना जगन्नाथ दास बाबा जी महाराज कैसे बैठे हुए, गौर किशोर पागल जैसे बैठे हुए हैं। इसलिए कहते ये जो साधुओं का जो फ़ोटो है, थोड़ी सी इनको थोड़ी वहाँ से मूव कर दो, हटा दो, फिर तो हम इसको कॉलेज में इसको चालू कर देंगे, हैं, ये कॉलेज में पढ़ाई होगी जब तक रहेगा। तब मेरे गुरुदेव ने कहा, जिनकी कृपा और आशीर्वाद से ही मैंने ग्रंथ लिखा और उनको हटा दे और मेरे ग्रंथ को कॉलेज में पढ़ाए, ज़रूरत नहीं।
गुरुदेव ने कहा जरूरत नहीं पढ़ाई पढ़ाने के लिए, हैं, ये ग्रंथ को जो सौभाग्यवान व्यक्ति होगा ये ग्रंथ को वही पढ़ेगा, इसलिए वहाँ पर कोई जरूरत नहीं यूनिवर्सिटी में इसको पढ़ाने के लिए। गुरुदेव ने पूरा के पूरा उनको मना कर दिया। इसलिए जब गुरुदेव ग्रंथ लिखते थे, आप लोग जब पढ़ोगे आप लोगों को पता चलेगा, उनकी जो विद्वता का संबंध में पता चलेगा आपको क्या उन्होंने लिखा। हम चूँकि वो ग्रंथ पढ़ते नहीं हैं, इसलिए हमको पता नहीं चलता है वो ग्रंथ उन्होंने क्या लिखा, कैसे लिखते थे। हैं, श्री जगन्नाथ जी का महाप्रसाद पास में जैसे पुरी में रखते थे, श्री तोटा गोपीनाथ का वहाँ पर तोटा गोपीनाथ का प्रसादी का माला और गंभीरा के महाप्रभु का प्रसादी का माला और ये सब चीज को रख करके जब लिखते थे, क्योंकि ये जो वस्तु है ये स्वयं सिद्ध वस्तु है, कहते ना, न अयम आत्मा प्रवचने न लभ्य न मेधया न बहुना श्रुते न, है, इसको द्वारा ये बुद्धि पांडित्य को द्वारा ये वस्तु नहीं है, जब तक कि गुरुवर्ग हमारे हृदय में स्वतः सिद्ध रूप में स्फूर्ति नहीं कराए। जैसे श्री बलदेव प्रभु विद्याभूषण प्रभु का हृदय में गोविंद देव स्वयं स्फुरण कराया सारे, केवल उन्होंने पेन को पकड़े। कृष्णदास कविराज गोस्वामी भी यही कहते हैं, अमार लिखन जन सुखर पठन, जैसे सुख पक्षी को जैसे बोले कृष्ण कृष्ण, जैसे वो बोलता है कृष्ण कृष्ण, हैं, ऐसे ही जे। और एक कठपुतला होता है ना, नाच देखे होंगे, हाथ में धागा रहता है और वो जैसे जैसे हिलाता है कठपुतला वैसे नाचता है, हैं, ऐसे ही ये, ये वैसे ही हमारे गुरुदेव जब लिखते थे, एक गुरुदेव का फोटो है, कैसे गुरुदेव जब उस वेदांत सूत्र को जब भाष्य लिख रहे गुरुदेव, कैसे सारे प्रसादी माला प्रसादी गुरुदेव उसको लेकर के उनका आशीर्वाद को लेकर के गुरुवर्ग को प्रणाम करते हुए, गुरुवर्ग हमारा हृदय में आप लोग ये चीज को स्फूर्त प्राप्त कराओ। तब फिर गुरुदेव ने ये सब चीज को गुरुदेव लिखते थे। इसलिए इन, इन लोगों के अंदर में ऐसे शरणागति भावना है। और विशेष करके हमारे गुरुदेव ना, अभी जो हम बता रहे थे जो सुदर्शन दादा जो जगाई माधाई, जब गुरुदेव कह, कहते थे कैसे गुरु जी की अनुगत्य कैसे करनी चाहिए। उन्होंने कलकत्ता में रहते थे, कलकत्ता में आए पूरी जगन्नाथ रथ यात्रा में, जैसे हम लोग जाते हैं सारे भक्त रथ यात्रा में आते हैं। एक बार क्या हुआ, उन्होंने गुरुदेव को बिना बोल करके जगन्नाथ जी की दर्शन करने के लिए चले गए। तो गुरुदेव ने पूछा सुदर्शन कहाँ गया? बोले वो तो जगन्नाथ जी को दर्शन करने के लिए गया। बोले तो बोला ही नहीं मैं जा रहा हूँ। तब उन्होंने जब आया, गुरुदेव ने इतने डांट लगाए, बोले जगन्नाथ दर्शन दे दिया तुमको, जहाँ पर गुरुदेव साक्षात यहाँ पर विद्यमान है। तो एक टेबल था, बोले इसका अंदर घुस, <laughs> उसका सर को पकड़ कर उसके अंदर घुस, बैठो यहीं पर।
जहाँ साक्षात गुरुदेव है और गुरुदेव का बगैर आदेश लिए हुए और तुमको या जगन्नाथ जी को दर्शन करने के लिए, क्या जगन्नाथ जी की आँखों से दर्शन कर वो दर्शन हो जाएगा? इसलिए कहते जब तक गुरु जी की कृपा नहीं हो, जब तक आदेश नहीं हो, तब तक कहीं नहीं जानी चाहिए। जब तुम घर में रहते हो ठीक है, जब तुम आश्रम में आए हो कम से कम गुरु जी का आदेश तो लेकर के जाओ। ऐसे नहीं जैसे इच्छा होगा यहाँ चले गए, वहाँ चले गए, वहाँ चले गए। गुरुदेव का एकदम ये चीज़ को पसंद नहीं था। कल हमारे माधव प्रिय प्रभु बोल रहे थे ना, इसलिए हमारे गुरुदेव भी जो ब्रह्मचारियों को सहज रूप में इधर उधर नहीं भेजा करते थे। पता नहीं किसको साथ में जाएँगे, इधर उधर कोई बात सुनेगा उसका मन खराब नहीं हो जाए, सहज में नहीं जाते थे। और गुरुदेव मठ में भी जैसे गुरुवर्ग का तिथि तिथि में गुरुदेव का ये विचार था, उतना वैष्णव को बुलाओ जितना वैष्णव को अच्छे तरह से सत्कार कर सकते हो। ऐसे नहीं हमारे बंगला में कहावत, वैसे संन्यासी गाजर नष्ट, इसमें कहते मतलब ज्यादा सन्यास के बुला दिया, किसको तुमने सम्मान नहीं कर पाए उपयुक्त रूप में, बोले नहीं वैष्णव कौन है, भगवान का निज जन है। जब वैष्णव को बुलाओ यथायोग्य रूप में उनको आदर सत्कार करो, उनको सेवा करो। हाँ, ज्यादा लोगों को बुला दिया, किसको देख नहीं पाई, कोई नाराज हो गया, सेवा ठीक से नहीं हुआ। गुरुदेव का ये एकदम गुरुदेव का पसंद नहीं था। गुरुदेव कहते थे जितने को सम्मान कर सकते हो उतना को बुलाओ और अच्छे तरह से उनको अभ्यर्थना करके पूजा करके जाओ। और एक समय गुरुदेव का तिथि आविर्भाव तिथि था, मैं था जगन्नाथपुरी में। जब जगन्नाथपुरी में था उसी समय में गुरुदेव कैसे वैष्णव को सम्मान देते थे, मैंने खुद देखा। दूसरे दूसरे मठ से उन्होंने सबको, गुरुदेव वहीं पर थे, उन्होंने जगन्नाथ जी का प्रसाद मंगवाया। जगन्नाथ जी का प्रसाद मंगवा करके गुरुदेव स्वयं बैठे हैं, और जो वहां पर थे उनका शिष्य, जैसे दूसरे दूसरे महाराज का शिष्य लोग थे, लेकिन गुरुदेव स्वयं बैठ करके सबको अच्छे तरह से उन्होंने भोजन करवाया करते थे, प्रसाद जाते। और जाते समय उनको अच्छे कपड़े जो पहनने वाले अच्छे कपड़े उनको गुरुदेव अपना हाथों से अच्छे कपड़े देते थे अपना तिथि में। और वहाँ के जो जगन्नाथ जी के जो पंडे लोग हैं उनको भी निमंत्रण देते थे, बोलते थे जगन्नाथ जी की ये सेवक लोग हैं, जगन्नाथ वैसे इनका सेवा ग्रहण नहीं कर रहे हैं, ये जगन्नाथ जी का सेवक, उनको उपयुक्त तो उनको सम्मान गुरुदेव देते थे। और यहाँ पर जो झूलन देखा है, कौन कौन देखा है मंदिर का झूलन? हाथ उठाओ तो। अरे झूल, यहाँ के झूलन नहीं देखा यहाँ के? हाथ उठा ना, कौन कौन झूलन देखा? इसलिए इसलिए हमारे गुरुदेव, इसलिए ये जो झूलन है ना, जब मैंने मैंने ये झूला लायक का किया, क्योंकि मैंने अपना गुरु जी के मठ में, तीनों मठ में अद्भुत सुंदर झूला है, अद्भुत सुंदर है।
हर झूलन तो मशहूर ही है।
जो मैंने देखा था, इसलिए मैंने जब इधर आया मेरे मन में भी इच्छा होती थी जैसे हमारे गुरु जी वहाँ बैठे यहाँ पर भी ऐसे हो। इसलिए मैंने अथाह परिश्रम करके कितना भाग दौड़ करके फिर पैसा कलेक्शन करते हुए भक्तों से इधर उधर से भिक्षा करते हुए बहुत कष्ट करके हमने ये झूलन को बनाया। जब ये पहला झूलन बना है ना, जो एक बार देख लिया वो पागल हो गए। ये मंदिर में हमारे किसके अंदर में ये मंदिर, कृपाल बाबू का नाम सुने होंगे, वो भी देखने के लिए यहाँ पर आए। ऐसे कोई पंडा नहीं वृंदावन में, ऐसे कोई व्यक्ति नहीं था। ये मंदिर गली के अंदर में, यहाँ पर तो लाइन लग गई दर्शन करने के लिए। बोले क्या बनाया ये गौड़ीय मठ यहाँ पर, हैं क्या झूला है, जो लोग को देखा है ना आप लोगों ने, क्या अद्भुत झूला यहाँ पर है। लेकिन ये जो चीज किसने, हमारे मेरे गुरुदेव ने ठाकुर को सेवा के लिए ना बोलते नहीं बढ़िया से बढ़िया ठाकुर को सेवा होनी चाहिए, इसलिए उन्होंने मेरे गुरुदेव ने पहले सब चीज को ये किया। देखो ऊपर में देखो जो चित्रकारी है, हमारे गुरु जी के मठ में हमने सब देखा, इसलिए मैंने भी यहाँ पर कोशिश की, बोले यहाँ पर भी, यहाँ पर भी ऐसे कुछ होनी चाहिए। इसलिए हम मिस्त्री फिस्त्री को बुला करके ये सब चित्रकारी चित्रकारी हमने उनको दर कराया जैसे मठ सुंदर लगे। इसलिए हमारे गुरुदेव ही अपना मंदिर को अच्छे तरह से जैसे कुंज रूप में पुरी मठ में गए होंगे, अंदर में गए तो लगेगा जैसे किसी राधा रानी के कोई कुंज में जैसे हम आ गए। इसलिए हमारे गुरुदेव इस सब विषय में ठाकुर की सेवा में हैं बड़े तत्पर रहते थे और बड़े उत्साहपूर्वक गुरु वैष्णव की सेवा, ठाकुर जी की सेवा बहुत अच्छे तरह से करते थे। और हमारे मंदिर में ठाकुर जी का जो भोग है ना, संजय प्रभु तो रहे, रहते हैं आकर के, पूरा साढ़े ग्यारह बजे होनी चाहिए एकदम, वहां से समय एक, एकदम नहीं, हमारे जितने साढ़े सवेरे साढ़े ग्यारह बजे ठाकुर जी का भोग लग जानी चाहिए। किसी तरह से ठाकुर का जो सेवा पूजा में टाइम से मंदिर खुलनी चाहिए, टाइम में ठाकुर को भोग होनी चाहिए, टाइम में सब कुछ चीज को ठाकुर गुरुदेव कहते थे, ठाकुर को सेवा अगर हम सही सही करेंगे बस अब कोई चिंता नहीं, ठाकुर अपना सेवा की व्यवस्था स्वयं उन्होंने स्वयं करा लेंगे। इसलिए गुरुदेव का बहुत बहुत सारे विषय में उनकी अच्छे अच्छे वैशिष्टता है गुरु जी को, है गुरु जी की। इसलिए उनकी जन्मतिथि में गुरु जी से हम प्रार्थना करते हैं वो हम सबको प्रेम आशीर्वाद करे, कृपा करे, जैसे उनका आदर्श को अपना जीवन में ले लिए हुए हैं हम लोग इस जीवन को सार्थक बना सके। ठीक हाँ, लो।
एक, एक बात, दो मिनट बस। महाराज जी का हम लोग गत कल्ले से बहुत कुछ उनके विषय में श्रवण कर रहे हैं।
महाराज जी इतने अनुशासन प्रिय थे, इतने अनुशासन प्रिय कि हम लोग जो वर्तमान समय में मठवासी हैं अथवा ब्रह्मचारी जीवन यापन कर रहे हैं, हम कल्पना भी नहीं कर सकते वो कितने अधिक अनुशासन प्रिय थे। कल पूज्यपाद आचार्य महाराज जी जो आए थे, पूज्यपाद भक्ति रंजन सागर महाराज जी, उन्होंने केवल कलकत्ता मठ में रेलिंग से नीचे झांक दिया। पराम रेलिंग होती है ना, द्वार के बाहर गैलरी होती है, गैलरी, उससे नीचे झांका केवल कि बाजार में क्या हो रहा है। बस झांका तो पूज्यपाद सिद्धांति गोस्वामी महाराज जी ने देख लिया उनको। उनका नाम था नित्यानंद, नित्यानंद नाम था ना, तो उनको देखकर कहते कि नित्यानंद तुम्हार व्यवस्था करছি। और उन्होंने पूरे जाल को वहां पर पूरा जाल लगवा दिया कि कोई गैलरी से नीचे ही ना झांक सके। इतना वो अनुशासन प्रिय थे, इतना अनुशासन प्रिय। और हमारे पूज्यपाद साधु महाराज जी बतलाते हैं कि उनका स्वर, जैसा महाराज जी कह रहे थे ना, सिंह के ही पुत्र हैं श्रील प्रभुपाद जी के, इतना गंभीर उनका स्वर था कि वो कहते हैं हम उनके सामने जाने में भी भयभीत होते थे, बड़े भय, बड़ा भय लगता था उनके सामने जाने में, इतने अनुशासन प्रिय थे।
हमारे नारायण गोस्वामी, हमारे नारायण गोस्वामी महाराज ना प्रभु जी ठीक ऐसे थे। हम लास्ट में तो आप लोगों ने दर्शन किया, बड़े सीधे साधे देखे। पहले जो छत के ऊपर में ना, जो जो मथुरा के छत के ऊपर में भी ब्रह्मचारी को जाने नहीं देते थे। मतलब गुरु वैष्णव वो चाहते थे जब हम मंदिर में आए हैं, जब मंदिर में आए हैं अनुशासन के साथ में और सारे इंद्रियों को भगवत उन्मुख करते हुए भजन करो। उनका जो भावना, हमारे नारायण गोस्वामी महाराज जो भावना थी, ये इंद्रियों को इधर उधर मत बहकाया करो, सब छोड़ करके आए हो भजन करने के लिए। हमारे महाराज नारायण गोस्वामी महाराज जी जैसे हमारे गुरुदेव के बारे में बता रहे ना, जो हमारे महाराज नारायण गोस्वामी बड़े पुलिस ऑफिसर थे। अब देखना उनको कथा आप लोग जो देखे होंगे, महाराज का जो आंख है ना नील, हमारे भक्त नारायण गोस्वामी महाराज आंख का था रंग कैसे नील, आपको लग गया जैसे गुरुदेव इधर देख रहे हैं, लेकिन गुरुदेव सारे इधर देख रहे हैं।
भाई माइक
उनका आंख आप देखना बड़ा चंचल देखे हो ना, ना प्रभु जी, आंख एकदम ना, उनका आंख जो पुतला है ना एकदम चंचल, जैसे मृगनयनी कहते हैं ना राधा रानी को, मृगनयनी जैसे चंचल, गुरुदेव का आंख भी वैसे। वो देखा जैसे इधर देख रहे हैं, इधर जो बैठा हुआ ना, वो पता चला कि गुरुदेव तो इधर, गुरुदेव को पूरा नजर है, पुलिस थे, इसलिए गुरुदेव बोल देते थे, <laughs> गुरुदेव बोल देते थे, हैं गुरुदेव बोल देते जब बैठते थे आगे, इसलिए गुरुदेव किसी ब्रह्मचारी को छत के ऊपर में जाना गुरुदेव का एकदम अलाव नहीं था मथुरा में पूरा। हाँ हाँ
ये ये आचमन भी नहीं है उस स्नान का, जितना शासन होता था, ये आचमन भी नहीं है उस स्नान का।
हाँ हाँ, इसलिए नहीं, इसलिए देखो गुरु वैष्णव का जो शासन में जो रहेगा ना, उनका कल्याण है। इसलिए यद्यपि लगता है ये कठोरता है, नहीं, गुरु वैष्णव जो कुछ करते हैं अपना कल्याण से कर, कल्याण के लिए करते हैं। इसलिए हम लोग को नियम है ब्रह्मचारी को स्वतंत्र रूप में मंदिर से बाहर जा करके जो जहाँ घूमे, जहाँ खाए, ये सब चीज़ को नहीं करनी चाहिए। गुरु वैष्णव जो शासन करते हैं, जो शासन को सहन करता है, हम जो सागर महाराज थे, वो बोलते थे, आज मैं आचार्य हूँ। बोले, किसको कृपा? बोले, गुरु जी की। कहते, मैंने कभी इधर उधर किया, गुरु जी डंडा मार कर डंडा ही तोड़ दिए <laughs> मेरे ऊपर में। जो कल जो सागर महाराज आए, बोले, डंडे ही तोड़ दिए मेरे ऊपर में। तुमने इसे काम किया कैसे? लेकिन अभी सेवक लोगों को डंडा क्या तोड़ेगा? थोड़ी सी कुछ बोल दे ना, बोले, जा रहा हूँ घर में। <laughs> इसलिए हम मंदिर में आए, सुनने के लिए गुरु वैष्णव का शासन को। नहीं, जो सहे सो रहे, जो ना सहे वो ना सहे। इसलिए महाराज, सागर महाराज खुद बोलते थे, बोले मैंने गुरु जी का बड़े शासन को मैंने स्वीकार किया है, इसलिए आज
वो इसको ये ये तुक्का लगा दो जो सहे वो रहे जो ना सहे वो बहे।
हाँ। <laughs> हाँ, इसलिए इसलिए गुरु वैष्णव हम सबको पर में कृपा करे, आशीर्वाद करे, जैसे हम ये भक्ति जीवन को हाँ और एक बात गुरुदेव बोलते, देखो जैसे प्रभुपाद लास्ट में बोल कर गए ना, सत लाछना, सत गंजना, सत अपमान छोड़ करके कभी हरिभजन नहीं छोड़ना, मठिन नहीं छोड़ना। प्रभुपाद का अंतिम उपदेश गुरुदेव यही बोलते थे, देखो कोशिश करो एक जीवन मठवास करने के लिए। गुरुदेव सब मिलजुल करके ठाकुर को सेवा करते हुए एक जीवन बिताओ। गुरुदेव कहते थे, बोले क्यों? हम लोग को सबके सब संस्कार रहित व्यक्ति है, कैसे हमको गुरु वर्ग चोटी पकड़ करके ना हम कैसे यहाँ ले करके आ गए? हम भजन करने वाले व्यक्ति नहीं है गुरुदेव, हम भक्ति करने वाले व्यक्ति नहीं है, हैं? इसलिए गुरु वैष्णव तो कैसे हमको चोटी पकड़ कर ले आए। इसलिए कहते थे अगर एक जीवन किसी तरह से बीत गया ना, अगली जीवन में फिर वही संस्कार बढ़ करके प्रकट होगा, घट करके नहीं बढ़ कर। इसलिए गुरुदेव ये बात को बारंबार एक जीवन देखो, मंदिर में देखो कितना बजे उठे हो आप लोग सब? चार बजे उठे होंगे, हैं? यहाँ पर तो पहले बेल बजाते थे। चार बजे से लेकर उठ करके नहा धोकर तिलक आनी कीर्तन हरि कथा, अभी कितना बज रहा है? नौ बजने जा रहे हैं। अब बताओ, पाँच छः सात आठ नौ, ये पाँच घंटा कंटिन्यू भगवत स्मरण छोड़कर मन कहीं गया है? बता दो, कहीं मन गया है भगवत स्मरण छोड़कर मन? कहीं नहीं। एक बहुत बड़ा साधन है, लगता है वैसे हैं, लेकिन जब बाहर जा करके देखो, मंदिर से बाहर निकलते ही केवल बहिर्मुख बहिर्मुख दर्शन, बहिर्मुख दर्शन है। हम घर में रहते तो इतना बजे उठते, चार बजे हैं, उठते चार बजे हम लोगों ने नहीं उठते, वहां पर सोते रहते। लेकिन मंदिर इतने, इसलिए गुरुदेव कहते थे अगर एक जीवन में रहते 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 ये स्वभाव में परिणत हो जाता है, फिर तो वही राग भक्ति है, यही रागानुगा भक्ति है। हाँ, इसलिए गुरुदेव कहते थे एक जीवन मठ में रह जाओ, तुमको लगता है जैसे क्या हो रहा है, नहीं, बहुत बड़ा साधन हो रहा है, हृदय में बड़ी रेखापात कर रहा है ये सब चीज है। यही करते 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 ये स्वभाव में फिर परिवर्तन हो जाता है। इसलिए इसलिए प्रभुपाद इसलिए बोले भैया सत लांछना सत गजना अपमान सुन करके भी हरिभजन नहीं छोड़ना, भगवान की भक्ति नहीं छोड़ना। इसलिए गुरुदेव का ये एक विशेष उपदेश है हमारे गुरुदेव का। यही बोलते थे गुरुदेव, बोल, गुरुदेव बोलते थे हम स्वयं नयन मणि मंजरी का आश्रित है। प्रभु गुरुदेव बोलते थे हमने स्वयं देख लिया जो प्रभुपाद से जो सुना हमने, कोशिश किया एक जीवन किसी तरह से उसको अपना जीवन में उतारते हुए कैसे भजन करे। लेकिन गुरुदेव कहते जब प्रभुपाद चले गए कितने झन झन झपटा, कितने क्या क्या जीवन में आए हैं, कितने ब्रह्मचारी तो मंदिर छोड़कर घर चले गए कुछ कुछ लोग। लेकिन हमने देखा एक जीवन मठवास में बिताना, भगवान की भजन करना कितने कठिन है हमने देखा है। लेकिन एक जीवन अगर किसी तरह बीत जाएगा तो समझो बहुत बड़े एक संस्कार बन जाएगी। फिर यही संस्कार फिर हमको आगे धीरे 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 ये संस्कार हमें बढ़ाते रहेंगे। ठीक है, बोले नित्यलीला प्रविष्टम विष्णुपाद अष्टोत्तर शत श्री श्री श्रीमद भक्ति श्री रूप सिद्धांत गोस्वामी महाराज की, नित्यलीला प्रविष्ट श्रील भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज की, श्रील भक्ति वेदांत वामन गोस्वामी महाराज की, सपरिकर प्रभुपाद की, निताई गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल। चलो कीर्तन कर।